हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Quicker Study में। मैं कुमार बेस्ट। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपके यहाँ पर कराऊंगा ध्वनि का टॉपिक दोस्तों, साउंड का टॉपिक, जो आपका NCERT का महत्वपूर्ण टॉपिक है दोस्तों। और इसके आधार पर बहुत सारे एग्जामों में आपके सभी एग्जाम में लगभग दोस्तों आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं अलग अलग प्रकार के, तो यहाँ पर आप जानेंगे। और दोस्तों आपसे बार बार कहा गया है यदि आपको कोई भी एग्जाम की तैयारी करनी है तो आप NCERT के माध्यम से कीजिए, क्योंकि सारे के सारे क्वेश्चन दोस्तों आपके छोटे लेवल से लेकर बड़े लेवल तक सभी दोस्तों आपके यहीं से बनते हैं। तो आप यहाँ से पढ़ेंगे तो आपके सभी एग्जाम के लिए बेहतरीन तैयारी तैयारी हो पाएगी। तो आइए शुरू करते हैं। यदि आपने हमारे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों हमारे वीडियो को प्रथम पाने के लिए, क्योंकि आपको रोज़ ही मिलते हैं दोस्तों नई नई वीडियो एग्जाम के आधार पर और नए नए टॉपिक दोस्तों आर्मी के आधार पर। तो आइए शुरू करते हैं। इससे पहले भी दोस्तों हमने कई टॉपिक यहाँ पर डाले हैं NCERT के, उनको भी दोस्तों आप चाहें तो देख सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले ध्वनि की। ध्वनि क्या होती है दोस्तों, साउंड होती क्या है। आपने दोस्तों ऊर्जा संरक्षण का नियम पढ़ा होगा होगा अर्थात कंजर्वेशन लॉ ऑफ एनर्जी आपने पढ़ा होगा दोस्तों। उसमें क्या कहा गया है कि ऊर्जा का न तो क्या होता है, न तो उत्पत्ति होती है दोस्तों और ना ही क्या होता है, विनाश होता है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपकी ध्वनि भी क्या है, ऊर्जा का ही एक रूप होता है। अर्थात ऊर्जा को जब दोस्तों एक आप दूसरे रूप में बदल देते हैं तो वही दोस्तों एक साउंड कहलाती है। अब यहाँ पर देखिए साउंड आपकी कैसे बनती है, इसकी उत्पत्ति कैसे होती है, आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताते हैं। ध्वनि का उत्पादन कैसे होता है। ध्वनि का उत्पादन दोस्तों यहाँ पर देखिए कंपन के कारण होता है। तो कंपन क्या होता है, कंपन मतलब आपका किसी भी वस्तु का आगे पीछे को चलना। जब आपने देखा होगा कोई भी आप वस्तु को हिलाते हैं दोस्तों, यदि आप किसी डंडे को हाथ में लेके घुमाइए, आप डंडे को ही घुमाइए फटाफट हाथ में लेके इधर उधर घुमाइए, तो इससे क्या होगा दोस्तों, इससे एक कंपन पैदा हो जाएगा। और कंपन पैदा होने से ही क्या होगा दोस्तों, माध्यम आपका कंपित हो जाएगा और वहाँ पर एक ध्वनि उत्पन्न हो जाएगी। तो ये आप दोस्तों एग्जाम्पल कहीं बहुत सारे प्रैक्टिकली आप कर सकते हैं। यदि आप मेज़ पर मारेंगे तो वहाँ पर भी आप बार बार मारेंगे तो उससे क्या होगा, कंपन पैदा होगा, उससे भी दोस्तों आपकी ध्वनि पैदा होती है। तो ये रहा दोस्तों आपका ध्वनि का उत्पादन का मुख्य जो आपका कारण होता है। अब बात करते हैं दोस्तों ध्वनि कैसे आपकी संचारित होती है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए बात करते हैं ध्वनि के संचरण की। दोस्तों आपने देखा होगा दूर वस्तु कोई भी आपका सोर्स होता है ध्वनि का, वहाँ से लेके आप तक आवाज़ पहुँच जाती है, या फिर आप अपने मुख से बोलते हैं दोस्तों और दूर तक किसी अन्य के कानों तक पहुँचती है, तो इसका मतलब ध्वनि का संचरण हो रहा है। अब देखिए दोस्तों ध्वनि का संचरण यहाँ पर देखिए माध्यम में होता है, किसी यांत्रिक माध्यम में होता है। यांत्रिक माध्यम में मतलब आपका ठोस, द्रव या फिर गैस में आपका होता है। तो देखिए दोस्तों इनमें कैसे आपका संचरण होता है वो आप जानिए। जब आप कोई भी वस्तु में कंपन पैदा करते हो तो हमने आपको बताया कंपन के बारे में, जब आप हिलाते हैं तो इससे कंपन पैदा होता है। तो कंपन के कारण क्या होता है देखिए, जब आप मान लीजिए वायु को आप एग्जाम्पल के तौर पे ले लें, माध्यम के तौर पे, क्योंकि वायु दोस्तों आपका सबसे सहज जो माध्यम होता है वायु होती है ध्वनि के लिए। अब यहाँ पर देखिए मान लीजिए आपने वायु को लिया, तो वायु में जब आप वस्तु को हिलाएंगे, मान लीजिए आपने डंडे को हिलाया, जब आपने आगे को हिलाया दोस्तों तो इससे क्या होगा, वायु पर एक दबाव बनेगा। यहाँ पर जो भी आसपास वायु थी, जो एयर थी दोस्तों, तो उस पर एक दबाव पैदा हुआ। तो इससे दबाव पैदा होगा दोस्तों, तो क्या होगा, ये कण जो है आगे की ओर धकेले जाएंगे। और धकेलने से क्या होगा, ये दोस्तों आपके आसपास वाले जो कण हैं इनके बगल में हैं, उन पर क्या करेगी, दबाव लगाएगा। दबाव लगाने से दोस्तों वो कण अपने स्थान से हिलेंगे और वो फिर अपने आगे वालों पर दबाव दबाव लगाएंगे। और वैसे ही दोस्तों वो अपने आगे वालों पर दबाव लगाएंगे। तो ये लगातार दबाव लगाने के कारण दोस्तों यहाँ से लेके आपकी ध्वनि जो है वहाँ तक पहुँच जाएगी। तो इस प्रकार से आपका होता है। लेकिन यहाँ पर देखिए आपको खास बात क्या ध्यान देनी है, यहाँ पर माध्यम के कण दोस्तों अपने स्थान पर ही रहते हैं। अर्थात यहाँ पर देखिए क्या करते हैं ये, मान लीजिए आपका संतुलित विस्थापन करते हैं। संतुलित विस्थापन का मतलब अपने स्थान से हिले और यहाँ पर दूसरे वाले कण को हिलाया और फिर अपने स्थान पर आ गया। यहाँ पर देखिए यहाँ से गया, उसको हिला के आ गया और फिर यहाँ पर अपना इनिशियल कंडीशन में आ गया। तो इससे क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर जो आपका माध्यम है, माध्यम आपका बिल्कुल वहीं पर रहेगा, लेकिन आपकी जो ऊर्जा थी, एक प्रकार की ऊर्जा जो आपकी थी दोस्तों, जो कंपन था वो आगे बढ़ गया। वैसे ही आपका फिर ये कण क्या होगा, बगल वाले को धकेलेगा अपने आसपास वाले को और फिर अपनी जगह पर चला जाएगा। और वैसे ही दोस्तों प्रक्रिया आपकी चलती रहेगी। तो इस प्रकार से एक ऊर्जा जो है माध्यम में संचरित हो जाएगी और यही दोस्तों एक ध्वनि कहलाती है। तो आप दोस्तों यहाँ पर देखिए जब आगे को बढ़ाते हैं ऊर्जा को, इसी ऊर्जा को दोस्तों आप कहते हैं विक्षोभ। आप यहाँ पर नोट कर लेंगे, आपका विक्षोभ जो होता है यही दोस्तों आपका कहलाता है। और ध्वनि आप कहेंगे कि ध्वनि जो है एक विक्षोभ है। तो विक्षोभ को आपको डिफाइन करना चाहिए। आपको यदि आपका विक्षोभ समझ में आ गया तो आप एक लाइन में भी ध्वनि को समझ सकते हैं कि ध्वनि क्या है दोस्तों, एक विक्षोभ है, एक तरंग है। अब यहाँ पर देखिए विक्षोभ का मतलब आपका, इसके लिए आपको माध्यम को हिलाने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि माध्यम क्या होगा, कंपन करेगा केवल। और कंपन भी क्या करेगा दोस्तों, अपने ही संतुलित विस्थापित कणों को करेगा संतुलित स्थान पर, वहीं पर दोस्तों वापस वो आ जाएगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर देखिए आपको एक चीज़ कंफर्म हो गई कि तरंग क्या होती है दोस्तों, एक प्रकार का विक्षोभ होता है, उसके बारे में आपको बता दिया गया विक्षोभ क्या होता है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों एक बहुत महत्वपूर्ण आपका बार बार क्वेश्चन भी आता है कि आपका संपीड़न और विरलन क्या होता है। इसमें देखिए आपको एक प्रैक्टिकल के माध्यम से बताते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए आपका प्रैक्टिकल ऊपर भी दिखता है आपका, आप चाहें तो ये भी आप कर सकते हैं, ये प्रैक्टिकल आपका दिखता है। यहाँ पर देखिए आपकी ध्वनि का प्रकाश के जो बिंब पर है क्या प्रभाव पड़ता है, कंपन कैसे होता है, वो आपको यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। एक बेलनाकार यहाँ पर देखिए वस्तु ली है, इसके किनारे पर रबर लगाया है दोस्तों और उसमें एक दर्पण लगाया है और दर्पण पर प्रकाश जब पड़ता है और यहाँ से आप एक ओर से खुला है ये बेलनाकार, तो यहाँ से जब आप ध्वनि उत्पन्न करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, रबर आपका कंपित होगा, तो इससे आपका प्रतिबिंब जो है हिलेगा। तो इससे भी आपको दोस्तों एक एग्जाम्पल के तौर पर मिलेगा कि कैसे कंपन पैदा होता है और वो क्या प्रभाव डालता है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको बताते हैं कि विरलन और संपीड़न क्या होता है, जो आपका बार बार पूछा जाता है। आपने मान लीजिए दोस्तों एक इस प्रकार की एक वस्तु यहाँ पर ले ली, इसे आप कह सकते हैं एक चिमटा प्रकार का आपने दोस्तों एक ले लिया। तो इसमें क्या होगा देखिए, जब आप इसको हिलाते हैं, इसको हिलाएंगे तो क्या होगा दोस्तों, एक बार ये यो मान लीजिए आपका एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज आप घुमाएंगे तो इससे क्या होगा, ये एक बार वायु को आगे को धकेलेगा, एक बार ये पीछे को जाएगा, एक बार आगे को धकेला, एक बार एक बार पीछे को जाएगा। तो इससे क्या होगा दोस्तों, देखिए जब पहली बार में आगे को धकेला तो इससे क्या होगा, जो माध्यम है, मान लीजिए आपका वायु आपने लिया है तो माध्यम पर एक दबाव बनेगा, ज़्यादा दबाव बनेगा। जब आप आगे को बढ़ाएंगे तो ज़्यादा दबाव बनेगा। तो ज़्यादा दबाव बनने के कारण दोस्तों यहाँ पर देखिए माध्यम के जो कण हैं वो आपस में ज़्यादा दबाव डालेंगे, बनाएंगे। तो उसके बाद क्या होगा, ये पीछे को जाएगा और पीछे को जाने के बाद दोस्तों ये थोड़ा सा दबाव कम होगा और ये आगे को माध्यम में कम दबाव बनाएंगे अपेक्षाकृत, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा बनाया और यहाँ पर थोड़ा सा कम दबाव बनाएंगे। उसके बाद यहाँ पर ज़्यादा बनाया, यहाँ पर थोड़ा कम, फिर यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा, फिर यहाँ पर थोड़ा कम। क्योंकि देखिए जब जैसे ही दोस्तों आपका ये हिलेगा पीछे को जाएगा तो दबाव कम होगा, आगे को बढ़ेगा तो दबाव ज़्यादा होगा। तो इससे दोस्तों क्या हो गया, यहाँ पर देखिए आपका ये संपीड़न आ गया और ये आपका विरलन आ गया। संपीड़न का मतलब दोस्तों आपके आसपास घनत्व ज़्यादा हो जाएगा, वहाँ पर जो वायु है उसकी डेंसिटी, घनत्व दोस्तों ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पर ज़्यादा हो गया, ये संपीड़न हो गया। और वैसे ही आपका थोड़ा सा राहत मिली, शिथिलता आई, तो यहाँ पर आपका विरलन हो गया। विरलन मतलब आपका डेंसिटी दोस्तों, जो घनत्व है वायु का माध्यम का, वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप देखेंगे तो ये दोस्तों आप गौर से देखें तो आपका इस प्रकार से गमन कर रहा है। देखिए ये बना, फिर ये बना, फिर ये बना, इस प्रकार से दोस्तों ध्वनि जा रही है। इसका मतलब आपका बढ़ रहा है, पॉजिटिव है, फिर आपका नीचे को घटा घटा घटा, फिर आपको ऊपर को देखिए, फिर बढ़ा फिर बढ़ा, फिर आपका घटा फिर बढ़ा। तो इस प्रकार से दोस्तों ध्वनि का यहाँ पर देखिए संचरण होने लगा है। और इसी को आप क्या बोलते हैं दोस्तों, ध्वनि की तरंग का गमन। अब ये दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए विक्षोभ के माध्यम से हो रहा है, ये आपको पूरा बता दिया गया, क्योंकि आपका केवल कंपन यहाँ पर उत्पन्न हो रहा है, लेकिन ये आपस में दबाव बनाते हुए ध्वनि का संचरण करते हैं। अब देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन आपको दो क्वेश्चन तो आपको कंफर्म हो गए होंगे जो आपके बार बार पूछे जाते हैं कि बताइए ध्वनि जो है संपीड़न और विरलन क्या होता है ध्वनि में। अब एक क्वेश्चन आपका आता है दोस्तों आपका विक्षोभ क्या होता है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन दिया है, इनको आप हल करते रहेंगे। विक्षोभ दोस्तों आपको बता दिया गया है, आपको बार बार बता दिया गया है कि इसमें क्या होता है, माध्यम को हिलाए बिना आपका जो कणों का ऊर्जा का आगे आगे को संचरण होता है वही आपका विक्षोभ है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। ये क्वेश्चन आपका बार बार आता है, ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है या नहीं। दोस्तों यहाँ पर देखिए ध्वनि आपको पता होगा, आपको पहले ही बताया जा चुका है कि यांत्रिक तरंग है, एक मैकेनिकल वेव्स है दोस्तों। तो इसके लिए क्या होगा, माध्यम की आपको आवश्यकता होगी। माध्यम आपका ठोस, द्रव या फिर गैस कुछ भी आपका हो सकता है। और एक क्वेश्चन बार बार आता है दोस्तों, प्रकार ध्वनि की चाल किसमें गमन नहीं करती? निर्वात में दोस्तों, अर्थात वैक्यूम में ध्वनि की चाल गमन नहीं करती। अब यहाँ पर देखिए इसका प्रायोगिक तौर पर भी दोस्तों यहाँ पर आपको दिया है, ये आपको पढ़ना चाहिए क्योंकि आपको प्रायोगिक तौर पर दोस्तों साबित हो जाएगा कि वास्तव में निर्वात में गमन नहीं करती। तो प्रैक्टिकल यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक प्रैक्टिकल यहाँ पर दिया है, ये बेलजार का प्रयोग है दोस्तों। तो बेलजार के प्रयोग के अकॉर्डिंग क्या है यहाँ पर देखिए, आप ध्यानपूर्वक देखेंगे। एक दोस्तों यहाँ पर ग्लास की बोतल है, एक शीशे की बोतल है दोस्तों, इसके अंदर एक विद्युत घंटी का प्रयोग किया गया है। विद्युत घंटी का आपने प्रयोग किया और यहाँ पर एक निर्वात पंप लगाया गया है। निर्वात पंप, पंप क्या करेगा दोस्तों, अंदर जो भी बोतल के अंदर वायु है उसे बाहर निकाल देगा। देखिए जब, जब आप दोस्तों पहली बार पहली कंडीशन में यहाँ पर आपने निर्वात पंप को ऑफ कर रखा है, अर्थात अंदर आपकी वायु भरी है, तो आप जब धारा देते हैं तो विद्युत घंटी आपकी बजेगी और बजेगी दोस्तों तो आपको आवाज़ सुनाई देती है। लेकिन जब आप क्या करते हैं, निर्वात पंप को ऑन करते हैं, खोलते हैं, तो उसके बाद आप अंदर विद्युत घंटी को दोबारा जला बजाएंगे दोस्तों और यहाँ पर से आपकी धीरे धीरे वायु बाहर निकल रही है, तो आप देखेंगे अंदर की ध्वनि जो है वो लगातार कम होती जा रही है और वैसे ही धीरे धीरे आपकी वायु पूरी ख़त्म हो जाएगी तो आपको ध्वनि नहीं सुनाई देगी। तो इसका मतलब आपको कंफर्म होता है कि निर्वात में ध्वनि की चाल ज़ीरो होती है, अर्थात ध्वनि आपको नहीं सुनाई देती। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको बताते हैं ध्वनि तरंगें अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं, अर्थात दोस्तों आपकी लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती हैं। अब देखिए अनुदैर्ध्य तरंगें क्या होती हैं दोस्तों, इनके बारे में आपको बताते हैं। ये क्वेश्चन आपका बार बार पूछा जाता है दोस्तों कि बताइए ध्वनि तरंगें क्या होती हैं। वहाँ पर आपको अनु अनुदैर्ध्य अनुप्रस्थ इस प्रकार से आपको दिया रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए अनुदैर्ध्य आपका होता क्या है। यहाँ पर देखिए आपको दो प्रैक्टिकल देखते हैं, इनको आप ध्यानपूर्वक यहाँ पर देखिए। इसमें दोस्तों क्या है कि आपने स्प्रिंग ली, स्प्रिंग को आपने क्या किया, एक बार दोस्तों आपने खींचा, स्ट्रेस किया, एक बार आपने कंप्रेस किया अर्थात दबाया आपने। अब देखिए दोनों ही कंडीशनों में क्या है दोस्तों, वस्तु आगे पीछे को जा रही है, अर्थात वाइब्रेशन जो होगा वो आपका आगे पीछे को होगा। इस जिस प्रकार से आपको बताया था दोस्तों हमने कि जब आप एक लाठी को आगे पीछे हिलाएंगे तो इससे क्या होगा, एक कंपन पैदा होगा। अब आप दोस्तों यदि आप एक रस्सी को भी हिलाते हैं तब भी कंपन पैदा होता है, लेकिन यहाँ पर आपको आगे पीछे को हिलाना है। आगे पीछे को हिलाने के बाद जो कंपन पैदा होगा वो दोस्तों आपका एक स्प्रिंग के माध्यम से आप बेहतर यहाँ पर समझ पाएंगे। तो यही दोस्तों क्या कहलाएगा, इसके द्वारा क्या होगा, एक ध्वनि का संचरण होगा, वो दोस्तों आपका अनुदैर्ध्य कहलाएगा। इसको देखिए विस्तार में देखते हैं। इसमें दोस्तों हमने आपको यहाँ पर देखिए आपको बताया था अभी कि जब आप हिलाते हैं तो आपका क्या होगा, एक माध्यम आपका दोस्तों सघन आएगा, सघन आपका अर्थात आपका संपीड्य जिसे आप बोलते हैं, आपका सी रिप्रेजेंट कर सकते हैं सी से। एक आपका आता है दोस्तों विरल माध्यम, जब वस्तु पीछे को जाएगी तो विरल आएगा, तो विरल आने के बाद दबाव कम होगा तो ये आपका आर कहलाता है। तो फिर आपका दोस्तों यहाँ पर देखिए सघन आएगा, फिर आपका विरल आएगा। तो इस प्रकार से क्या होगा, ध्वनि जो है आगे पीछे को इस प्रकार से दोस्तों क्या कर रही है, गमन कर रही है। बिल्कुल आपका देखिए स्प्रिंग की तरह ही आपका गमन हो रहा है। स्प्रिंग में भी क्या होगा दोस्तों, स्प्रिंग में क्या होगा, एक बार आपका पीछे को जाएगी तो यहाँ पर थोड़ा सा आ, सम, वो संपीड़न कम होगा तो आपका विरलन हो जाएगा, तो फिर दबाव बढ़ेगा तो विरलन आपका बढ़ेगा दोस्तों, आपका संपीड़न हो जाएगा। तो बिल्कुल ऐसे ही दोस्तों आपकी ध्वनि गमन करती है। तो इसी को क्या बोलते हैं आप, अनुदैर्ध्य बोलते हैं। तो अनुदैर्ध्य को आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए दोस्तों एक आपका अनुप्रस्थ होता है, इसको भी आपको थोड़ा सा शॉर्ट टर्म में बताते हैं। अनुप्रस्थ क्या होता है दोस्तों, जब आप किसी, मान लीजिए आप किसी भी वस्तु को हिलाते हैं ऊपर नीचे इस प्रकार से, इस प्रकार से हिलाएंगे तो ये दोस्तों क्या होगा, रस्सी को भी ले सकते हैं आप, या फिर आप दोस्तों तालाब में कोई पत्थर मारें तो वहाँ पर भी आप देखते हैं। तो इससे क्या होगा दोस्तों, आपकी जो तरंगें होंगी वो परपेंडिकुलर अर्थात ऊपर की ओर दोस्तों पैदा होंगी, ऊर्ध्वाधर आपकी पैदा होंगी। तो ये दोस्तों आपका इनकी दिशा जो है परपेंडिकुलर होगी। तो इसे क्या बोलते हैं दोस्तों, अनुप्रस्थ कहते हैं। तो आपने देखा अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ में क्या अंतर है। अनुदैर्ध्य में दोस्तों आपका आगे पीछे को चल रही है आगे पीछे को धक्का दे दे के चल रही हैं, लेकिन अनुप्रस्थ में क्या होगा, ये दोस्तों लंबवत आपकी चलेंगी। तो ये आपका मुख्य अंतर होता है। इसी के माध्यम से दोस्तों आप दोनों में स्पष्टतः अंतर कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आपके इतने क्लियर हो गए होंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आगे पार्ट में हम आपको आगे को बताएंगे जो आपका टॉपिक बचा है, इसके अन्य जो बिंदु बचे हैं उनको भी आपको कराएंगे। तो हमारे साथ भी बने रहेगा। ओके, thanks. जय हिंद, जय भारत।